Hello everyone, I am Priyanka Gaur. Welcome back to my channel Learning with Pace. तो हम लोग नाइन्थ क्लास की हिस्ट्री का सेकंड चैप्टर कर रहे हैं। The chapter name is Socialism in Europe. तो आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे कि यूरोप जो है इसमें ये आइडियोलॉजी Socialism किस तरीके से प्रीवेल हुई, ये आइडियोलॉजी Socialism किस तरीके से इवॉल्व हुई, और हम ये पढ़ेंगे कि Russian Revolution के साथ इस आइडियोलॉजी का क्या रिलेशन है, क्या संबंध है। तो इसके लिए हमें पूरा चैप्टर अच्छे से पढ़ना होगा। चैप्टर थोड़ा सा आप लोगों को डिफिकल्ट लग सकता है, तो इसीलिए चैप्टर को बहुत ध्यान से आपने सुनना है, एक भी चीज़ इसमें स्किप नहीं करनी, राइट। और मैं इस चैप्टर को लाइन टू लाइन बहुत अच्छे से ईजीएस्ट वे से समझाने की पूरी कोशिश करूंगी। चलिए चैप्टर शुरू करते हैं। जैसे कि हमने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा था कि French Revolution का इम्पैक्ट यूरोप में ही नहीं बल्कि एशिया में भी देखने को मिला एंड अदर कंट्रीज़ पर भी इसका इम्पैक्ट देखने को मिला था। एंड हर एक कंट्री के जो फिलोसोफर्स थे, थिंकर्स थे, उन्होंने French Revolution से बहुत सारे आइडियाज़ लिए थे। कौन-कौन से आइडियाज़? जैसे कि ideas of freedom, ideas of equality, ideas of democratic rights, ideas of liberty and fraternity. तो ये सारे के सारे जो आइडियाज़ थे ये यूरोप में पूरी तरीके से सर्कुलेट हो गए थे। That means कि अब यूरोप के लोगों के अंदर अवेयरनेस आ गई थी, उनको अपने राइट्स पता चल गए थे, अब उनका जो विज़न था वो ब्रॉड हो चुका था। और कहीं ना कहीं French Revolution की वजह से ये पॉसिबिलिटीज़ भी देखने को मिली कि सोसाइटी जिस तरीके से ऑलरेडी स्ट्रक्चर्ड है ना, या सोसाइटी में जो ओल्ड रेजीम्स हैं उनको भी चेंज किया जा सकता है। जैसे इसका एग्जाम्पल यहाँ पर आगे दिया हुआ है। जैसे कि एटीन सेंचुरी में हमने क्या देखा था, एटीन सेंचुरी में जो फ्रेंच सोसाइटी थी वो तीन स्टेट में डिवाइडेड थी, ठीक है। तो ये जो सोसाइटी थी ना, ये ऑलरेडी एक तरीके से स्ट्रक्चर्ड थी। सो French Revolution से पूरे यूरोप में एक ये पॉसिबिलिटी आ गई थी कि ऐसे स्ट्रक्चर को, सोसाइटी के स्ट्रक्चर को चेंज किया जा सकता है। तो यहाँ पर इस तरीके के सोसाइटी के स्ट्रक्चर की बात हो रही है इस लाइन में, ओके। अब देखो एटीन सेंचुरी में फ्रांस में जो ये तीन स्टेट में डिवाइडेड थी फ्रेंच सोसाइटी, इसमें एरिस्टोक्रेसी के लोग जो थे, मतलब जो एरिस्टोक्रेट थे एंड जो चर्च के क्लर्जी पीपल थे, यही लोग इकोनॉमिक, अ, एंड सोशल पावर को कंट्रोल करते थे। मतलब पैसा और जो सोशल पावर थी वो इन्हीं लोगों के पास थी। सोशल स्टेटस इनका हाई था और जो पैसे में एफ्लुएंट ये लोग हुआ करते थे और ये लोग टैक्स लिया करते थे थर्ड स्टेट के लोगों के साथ, और ये लोग कहा करते थे कि हम लोग बाय बर्थ प्रिविलेज्ड हैं, राइट। सो कहने का मतलब ये है कि ये जो ऑलरेडी स्ट्रक्चर्ड सोसाइटी थी ना, इसको अब चेंज किया जा सकता था। ऐसा विजन कहाँ से मिला था? ऐसा विजन मिला French Revolution से।
सो French Revolution के बाद लोगों को एक उम्मीद जागी कि जो ऑलरेडी सोसाइटी एक तरीके से स्ट्रक्चर्ड है, एक ओल्ड रेजीम में सोसाइटी को बांधा हुआ है, अब उसे चेंज किया जा सकता है और इसकी पॉसिबिलिटी अब बढ़ने लगी थी। एंड French Revolution यूरोप ही नहीं बल्कि एशिया में भी इसका इम्पैक्ट देखने को मिला था। सो यूरोप एंड एशिया के बहुत सारे हिस्सों में इंडिविजुअल राइट्स को लेकर अब बात होने लगी थी, ह्यूमन बींग्स के अधिकारों को लेकर बात होने लगी थी एंड ये सब चीज़ें डिस्कशन में आने लगी थी कि अब सोशल पावर को कौन कंट्रोल करेगा। इनफैक्ट इंडिया में जो सोशलिस्ट थे राजा राम मोहन रॉय एंड डेरोजियो, इन्होंने French Revolution के इन आइडियाज़ की सिग्निफिकेंस की बात की। मतलब ये सारे आइडियाज़ जैसे कि liberty, equality, fraternity, democratic rights, इन सभी आइडियाज़ के इम्पोर्टेंस की बात करनी शुरू कर दी थी। अब एक तरफ तो हम ये देखते हैं कि राजा राम मोहन रॉय एंड डेरोजियो जैसे जो सोशलिस्ट थे वो French Revolution के आइडियाज़ की सिग्निफिकेंस के बारे में बातें कर रहे थे, क्योंकि ये चाहते थे कि हमारे देश में भी इन आइडियाज़ को अपनाया जाए और ये आइडियाज़ हमारे देश में भी इम्प्लीमेंट हो ताकि लोगों को इक्वल स्टेटस मिले, इक्वल राइट मिले। ऑन द अदर हैंड हम ये भी देखते हैं कि बहुत सारे लोग इन रेवोल्यूशन के आइडियाज़ पर डिबेट कर रहे थे, जैसे कि हम Liberals, Radicals, Conservatives, इन सभी के आइडियाज़ देखेंगे। इनके आइडियाज़ के बीच में जो भी, अ, you know कॉन्ट्राडिक्शन थी, जो डिबेट इनका चल रहा था, वो सब हम पढ़ेंगे यहाँ पर। The development in colonies in turn reshaped these ideas of societal change. अब कॉलोनीज का मतलब क्या है? जिन कॉलोनीज को पावरफुल कंट्रीज ने कॉलोनाइज किया हुआ था, अब वहाँ पर भी डेवलपमेंट देखने को मिलता है। जैसे कि स्लेवरी अबोलिश हो जाती है, you know industrial revolution आ जाता है, फेमिनिस्ट मूवमेंट आ जाता है। सो इसके बाद हुआ क्या कि जब इन कॉलोनीज में डेवलपमेंट होने लगा तो जो सोसाइटल चेंज का आइडिया था उसको इन्होंने रीशेप कर दिया। अब उसमें और नए आइडियाज़ जुड़ने लगे थे। कैसे आइडियाज़? देखो, अब लोग जो थे they wanted written constitution, they wanted an extension of the suffrage, they wanted equal voting rights, they wanted civil rights, they wanted free market economy. और ये लोग चाहते थे कि अब जो टाइम टू टाइम वॉर होते रहे हैं ना हमारे देश के, वो, वो अब उनसे हमारा देश छूट जाए, मतलब नेशनल लिबरेशन की अब लोग बात करने लगे थे। सो, कहने का मतलब है कि सोसाइटल चेंज के आइडियाज़ को रीशेप तब मिली जब कॉलोनीज में भी डेवलपमेंट होने लगा था। Okay, moving to the next paragraph. Europe में इसी टाइम पर कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन की बातें चल रही थी और सोसाइटी में बहुत सारे कुछ ऐसे लोग भी थे जो चाहते थे कि यूरोप में किसी भी तरीके का बदलाव, किसी भी तरीके का ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होना चाहिए। मतलब वो चाहते थे कि जिस तरीके से ओल्ड रेजीम चलता आ रहा है उसी तरीके से सोसाइटी के स्ट्रक्चर को आगे चलने देते हैं। लेकिन रिस्पॉन्सेज अलग-अलग थे। कुछ लोग चाहते थे कि यूरोप में ट्रांसफॉर्मेशन हो। कुछ लोग चाहते थे कि यूरोप में चेंज हो और इन चेंजेस की ज़रूरत है, बट वो लोग भी ये चाहते थे कि ये चेंजेस ना ऑल ऑफ अ सडन नहीं बल्कि ग्रेजुअल शिफ्ट में होने चाहिए, मतलब बिल्कुल धीरे धीरे होने चाहिए पर चेंज होने चाहिए। ओके, अब कुछ लोग ऐसे थे जो चाहते थे कि यूरोप में जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो सडन होना चाहिए, बहुत जल्दी होना चाहिए और रेडिकल तरीके से होना चाहिए, मतलब एक्सट्रीम तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन की ज़रूरत है। सो हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि लोगों की अलग-अलग आइडियोलॉजी थी। अब क्या हुआ कि लोगों की अलग-अलग आइडियोलॉजी थी, लोगों के अलग-अलग यू नो, अ, उनके अलग-अलग थॉट्स थे। सो जिनकी जैसी जैसी आइडियोलॉजी थी वो वैसी वैसी आइडियोलॉजी से अपना ग्रुप बनाने लगे थे। सो इसी टाइम पर हमें तीन मेजर ग्रुप देखने को मिले जिनकी आइडियोलॉजी डिफरेंट थी, जैसे कि कंजर्वेटिव्स थे एक तरफ, एक तरफ थे Liberals, एक तरफ थे Radicals. ठीक है, तो हमें क्या देखने को मिला कि कंजर्वेटिव, Liberals एंड Radicals, इन तीनों ही ग्रुप के लोगों की जो आइडियोलॉजी थी वो एक दूसरे से कॉन्ट्राडिक्ट करती थी। जैसे कि जो कंजर्वेटिव पीपल थे वो रूढ़िवादी थे, वो चाहते थे कि चेंज बिल्कुल ना हो। लिबरल ऐसे थे जो different opinion and different behaviour को एक्सेप्ट कर लेते थे, एंड Radicals ऐसे थे जो चाहते थे कि सडन चेंज होना चाहिए लॉज में एंड गवर्नमेंट में, एकदम से चेंज होना चाहिए और एक्सट्रीम लेवल पर होना चाहिए। जैसे कि मैं यहाँ पर ना रेडिकल में एग्जांपल दूंगी रोबेस्पियर का। आपको याद है कि रोबेस्पियर क्या करते थे कि वो इतने रेडिकल हो गए थे कि वो उन्होंने इक्वालिटी लाने के लिए लोगों का एग्जीक्यूशन तक करना शुरू कर दिया था। ओके, तो वो मॉडरेशन पर नहीं काम कर रहे थे, वो रेडिकल हो गए थे। तो ऐसे लोगों को रेडिकल कहा जाता है जो बिल्कुल एक्सट्रीम चेंज चाहते हैं, ओके, और सडन चेंज चाहते हैं। सो, आगे जाकर हम चैप्टर्स में इन तीनों ही टर्म का मतलब समझेंगे। हम ये जानेंगे कि जो ये अलग एस्पेक्ट्स हैं, जो ये अलग-अलग ग्रुप हैं, इनकी क्या-क्या आइडियोलॉजी थी, जिन आइडियोलॉजीज़ की वजह से ये सेपरेटेड हैं, और क्या-क्या आइडियोलॉजीज़ इनकी लिंक करती है एक दूसरे को। ओके, अब एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि हम जो ये आइडियोलॉजीज़ पढ़ेंगे कंजर्वेटिव, Liberals एंड Radicals की, ये हम एटीन्थ सेंचुरी की बात कर रहे हैं। दैट डजेंट मीन कि आज के टाइम पर जो कंजर्वेटिव, Liberals एंड Radicals हैं उनकी सोच जरूरी नहीं है कि एटीन सेंचुरी के इन्हीं ग्रुप से मिलती हुई हो। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर जो कंजर्वेटिव उस टाइम पर थिंकिंग रखा करते थे, जो आइडियोलॉजीज उनकी थी, तो आज के टाइम पर जो कंजर्वेटिव्स हैं उनकी आइडियोलॉजी कुछ और हो सकती है। ओके, क्योंकि आज के टाइम पर भी समाज में ये तीनों ही ग्रुप आपको देखने को मिलेंगे। हर जगह आपको कंजर्वेटिव्स भी देखने को मिलेंगे, Liberals भी देखने को मिलेंगे, Radicals भी देखने को मिलेंगे, राइट। तो इसका मतलब ये है कि हम उस टाइम की बात करेंगे, आज के टाइम के जो ये ग्रुप हैं इनकी आइडियोलॉजीज डिफरेंट हो सकती है, राइट। चलिए आगे देखते हैं।
हम इस चैप्टर में यही पढ़ेंगे अभी कि नाइनटीन सेंचुरी में कौन-कौन से पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स आए थे जिन्होंने सोसाइटी को अपनी आइडियोलॉजी के मुताबिक चेंज करने की कोशिश की थी। मतलब किस किस पॉलिटिकल पार्टीज़ का, पार्टीज़ की आइडियोलॉजीज़ का क्या-क्या इम्पैक्ट सोसाइटी पर आया, ये हम देखेंगे। और इसी टाइम पर हम एक बहुत बड़े हिस्टोरिकल इवेंट, मतलब एक ऐतिहासिक घटना की बात करेंगे जिसकी वजह से पूरी सोसाइटी को रेडिकली तरीके से ट्रांसफॉर्म करने की कोशिश की गई थी। एंड जब Russian Revolution हुआ तो एक आइडियोलॉजी थी Socialism, ये जो है पूरे रशिया में बुरी तरीके से फैल गई थी। बुरी तरीके से फैलने का मतलब क्या है कि Socialism का इम्पैक्ट पूरे रशिया में देखने को मिलता है। बहुत सिग्निफिकेंट ये आइडियोलॉजी रही थी उस टाइम की। एंड इसके आइडियाज़ पढ़ेंगे कि Socialism की वजह से रशिया में किस तरीके से ये सोसाइटी चेंज हुई, ट्वेंटियथ सेंचुरी में इन आइडियाज़ को एक्सेप्ट किया गया, तो इन सब चीज़ों की बात करेंगे। अब मैं सबसे पहले तो Socialism, ये जो आइडियोलॉजी है, इसका मीनिंग बता देती हूँ। देखिए इसका मीनिंग क्या होता है, ऐसे लोग मतलब जो Socialism में विश्वास रखते थे या इस आइडियोलॉजी को लेकर चलते थे, इन लोगों की क्या धारणाएं थी, इन लोगों के आइडियाज़ थे कि सभी लोग इक्वल होने चाहिए, ठीक है, और सभी लोगों के पास इक्वल मनी डिस्ट्रीब्यूट होनी चाहिए एंड सभी लोगों के पास प्रॉपर्टी भी इक्वली डिवाइडेड होनी चाहिए। मतलब ये इक्वालिटी में बिलीव करते थे, राइट। तो अभी आपने आइडियोलॉजी का मतलब समझ लिया। अब हम कल जो चैप्टर, लाइक कल हम जो बात करेंगे इसी चैप्टर की, तो हम पढ़ेंगे Liberals, Radicals एंड Conservatives के बारे में। अब मैं चाहती हूँ कि इस चैप्टर को ना हम ऐसे ही धीरे-धीरे करके कंप्लीट करें, लेकिन बहुत अच्छे से कंप्लीट करें। ऐसा ना हो कि मैं कुछ चीज़ स्किप करूँ और आप लोगों को फिर समझ भी ना आए तो कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो धीरे-धीरे पार्ट्स में कंप्लीट करेंगे, बहुत पेशेंस के साथ आपने देखना है। जहां भी कोई डाउट लगे आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, या आप मुझे Instagram पर फॉलो करना बिल्कुल मत भूलें, वहाँ पर मुझे आप डायरेक्टली डीएम कर सकते हैं जो भी आपके डाउट्स हैं। This side priyanka gaur, I wish you all the best, keep learning, thank you so much for watching this video.